स्वागत है आप सभी का फिर से अपने YouTube channel Vipin Sharma Bharatpur पे। और आज का जो टॉपिक है वो है नाव धारा। आपको मैं नाव धारा की थ्योरी समझाने वाला हूँ। नाव धारा में किस तरीके के प्रश्न बनते हैं, बहुत इजी टॉपिक है जिसको स्टूडेंट बहुत टफ समझते हैं। केवल जो कॉन्सेप्ट मैं समझाऊं उस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग उस कॉन्सेप्ट को आपको याद रखना है कि किस तरीके से किसी क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। ठीक है, देखिए टॉपिक का नाम नाव धारा, boat and stream. Boat and stream. समझिएगा टॉपिक क्या कहता है। सबसे पहली बात आती है कि हम अगर तैरते हैं, तैरना तैरना दो प्रकार से हो सकता है। एक तो बहते हुए पानी में तैरना और एक बहते हुए पानी की विपरीत दिशा में तैरना। ठीक है, तैरना दो प्रकार का हो सकता है दोस्तों। एक तो पानी की दिशा में, पानी की दिशा में, और दूसरा हो सकता है पानी की विपरीत दिशा में, कि पानी जिस दिशा में बह रहा है उसकी विपरीत दिशा में तैरा जाए। तो तैरना जो होता है वो दो प्रकार का होता है। इस चीज़ को आप समझ चुके होंगे कि तैरना एक तो पानी की दिशा में और एक पानी की विपरीत दिशा में। ठीक है, पानी की दिशा में कैसे तैर सकते हैं और पानी की विपरीत दिशा में कैसे तैर सकते हैं, उस पर हमें चर्चा करनी है, समझिएगा। तो पानी की दिशा में जब तैरा जाएगा, पानी की दिशा का मतलब हो गया जो धारा की दिशा होगी। भाई पानी जो है वो धारा में ही बहेगा। तो मैं यहाँ कहूँगा आपसे कि धारा की दिशा में चाल, धारा की दिशा में चाल, ये कॉन्सेप्ट है, ये हमें समझना है कि धारा की दिशा में जो चाल होगी वो क्या होगी, किस तरीके से कैलकुलेट होगी। ठीक है, तो दोस्तों एक बात समझना कि मैं अगर आपसे कह देता हूँ पानी बह रहा है इस दिशा में, ये धारा की दिशा की चाल है। ठीक है, पानी इस दिशा में बह रहा है और आपको इसी दिशा में तैरना है। ठीक है, पानी की चाल मैंने मान ली, पानी की चाल हो गई तीन किलोमीटर पर आवर, कि पानी जो बह रहा है ना वो तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बह रहा है। मतलब यहाँ का पानी, यहाँ का पानी एक घंटे में तीन किलोमीटर चला जाता है। एक घंटे में कितना चला जाता है? तीन किलोमीटर। मतलब यहाँ जो पानी स्थित था एक घंटे के पश्चात यहाँ आ गया, तो इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होगी वो तीन किलोमीटर होगी। ठीक है, ये पानी की चाल है। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि आप इसी डायरेक्शन में तैरते हो और आपकी चाल देखो, जो तैरने वाला व्यक्ति होगा, यही कंफ्यूजन होता है, तैरने वाला व्यक्ति। अब तैरने वाला व्यक्ति या तो सेल्फ तैरेगा, खुद तैर सकता है, जिसको तैरना आता है तैरा के, ठीक है, या फिर वो किसी नाव, बोट या किसी स्टीमर, ठीक है, स्टीमर, इससे तैर सकता है। मतलब कोई भी संसाधन हो सकता है जिससे वो तैर रहा है। ठीक है, तो यहां पर चाहे वो तैरने वाले व्यक्ति की बात करें, चाहे नाव की बात करें, चाहे स्टीमर की बात करें, या और कोई संसाधन है जिससे वो तैर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे बात आएगी कि पानी की चाल तो है तीन किलोमीटर प्रति घंटे, और आप जो तैर रहे हो किसी भी संसाधन के थ्रू वो है चार किलोमीटर प्रति घंटे। आप समझिएगा ये बात कि भाई आप यदि नहीं तैर रहे हो, आपकी जो तैरने की चाल है वो जीरो है। ठीक है, जिसको तैरना नहीं आता उस व्यक्ति की बात कर रहा हूं मैं कि यहाँ पे व्यक्ति खड़ा हुआ, पानी बह रहा है तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, तो व्यक्ति यहाँ पहुंच जाएगा एक घंटे में तीन किलोमीटर। ठीक है, क्योंकि पानी की चाल जो है ना वो तीन किलोमीटर प्रति घंटे है, तो एक घंटे में व्यक्ति कितना चला गया, तीन किलोमीटर चला गया। ठीक है, अब वो कह रहा है कि आपके तैरने की चाल, यदि आप तैराक हो, बिना तैराक वाला व्यक्ति तीन किलोमीटर जाएगा एक घंटे में। यदि आप तैराक हो, तैरना आता है, या फिर किसी बोट से तैर रहे हो या फिर किसी स्टीमर से तैर रहे हो, तो अगर तैर रहे हो तो दोस्तों एक तो पानी बह रहा है, उस बहते हुए पानी में आपकी खुद की स्पीड और है। ठीक है, ये सिस्टम बनेगा इस तरीके से कि ये मैं मान लेता हूँ कोई पानी की चाल है, पानी बह रहा है, पानी बहते हुए पानी में इस तरीके से आप आगे निकल जाओगे। ठीक है, बहते हुए पानी में आपकी चाल है चार किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, तो यहाँ पे ओवरऑल जो स्पीड होगी, नेट स्पीड, आप बोलोगे नेट स्पीड हो जाएगी सर तीन प्लस चार सात kilometre per hour. Net speed कितनी आ जाएगी, सात किलोमीटर प्रति घंटे। ये सात किलोमीटर प्रति घंटे की जो स्पीड आई है ये क्यों आई है, क्योंकि आप बहते हुए पानी में तैर रहे हो।
ठीक है, आप बहते हुए पानी में तैर रहे हो तब स्पीड आई है आपकी सात किलोमीटर पर आवर। इसका मतलब क्या रहा कि धारा की दिशा में अगर चाल की बात करता हूं तो एक तो नाव की चाल खुद की, नाव की चाल प्लस धारा की चाल, नाव की चाल प्लस धारा की चाल, एक कॉन्सेप्ट तो ये बना और एक और बनेगा और उसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं बनेगा। धारा की दिशा की चाल की बात कर रहा है वो धारा की दिशा में तैर रहे हैं आप, तो सीधा सा ये याद रखिए कि आपको अगर छोड़ दिया जाए, एक एग्जाम्पल और लेता हूं मैं इसमें, उससे आपको इजी गोइंग कॉन्सेप्ट जो है वो क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। आंधी जो होती है, आंधी तूफान, और साइकिल चलाना सबको आता है, ठीक है। अगर हम इसी डायरेक्शन में चल रहे हैं और इसी डायरेक्शन में आंधी है तो हम जो साइकिल की पेडलिंग करते हैं, जो पेडल मारते हैं साइकिल में, वो पेडल मारना आसान हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि इसी दिशा में तो आंधी आ रही है और इसी दिशा में आप साइकिल चला रहे हो, स्पीड बढ़ जाती है। क्यों बढ़ जाती है? एक तो हवा का प्रेशर और एक आपके खुद के पेडल मारने का प्रेशर, तो वो दोनों बढ़ जाते हैं। बात समझ में आई? वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे है कि पानी की दिशा में चाल, एक तो पानी का प्रेशर रहेगा खुद का, मतलब पानी का बहाव रहेगा, और एक आपकी खुद की चाल रहेगी, तो वो दोनों चालें रिजल्टेंट के लिए जुड़ जाएंगी, स्पीड ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे नेट स्पीड हो जाएगी सेवन किलोमीटर पर आवर। कैसे निकल के आई कि धारा की दिशा में जो चाल होगी वो नाव की चाल प्लस धारा की चाल, दोनों चालें जुड़ जाएंगी। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, दूसरी बात आती है, एक तो धारा की दिशा में चाल हो गई, दूसरा कॉन्सेप्ट आएगा इसमें धारा की, धारा की विपरीत दिशा में चाल, विपरीत दिशा में, अपोजिट डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में चाल, ये समझना आप। ये कॉन्सेप्ट और बनेगा एक, और इसके अलावा इसमें कुछ नहीं बनेगा। धारा की विपरीत दिशा में चाल, अपोजिट डायरेक्शन का मतलब हो गया। वही एग्जाम्पल आप आंधी वाला वापस से लीजिए कि इस डायरेक्शन में आंधी आ रही है और आपको अपोजिट डायरेक्शन में साइकिल चलानी पड़ रही है, तो आपको पहले से ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत पड़ती है, पहले से ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत पड़ती है, पहले से ज़्यादा परिश्रम की ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि एक तो हवा की चाल होगी खुद की और एक आपकी चाल होगी। अगर आपकी चाल हवा की चाल से ज़्यादा है तो ही आप साइकिल को इस डायरेक्शन में आगे बढ़ा पाओगे, और यदि हवा की चाल ज़्यादा हुई और आपकी चाल कम हुई तो आप तूफान में उड़ जाओगे। बात समझ में आई? वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे है कि धारा की विपरीत दिशा में चाल, नाव की चाल हंड्रेड वन परसेंट ज़्यादा होनी चाहिए। नाव की चाल ज़्यादा होगी तभी आप आगे तैर पाओगे। नाव की चाल माइनस धारा की चाल, इस चीज को समझिएगा।
कि पानी की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा है और आपकी चाल अब इधर है, अपोजिट डायरेक्शन में आप तैर रहे हो। जब आप अपोजिट डायरेक्शन में तैर रहे हो ना, तो भैया यहाँ सपोज that आप तैर नहीं रहे हो, बिल्कुल तैरना नहीं आता है आपको, कि आप यहाँ पे उतरे, पानी की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटे है तो आपको एक घंटे में तीन किलोमीटर, मैंने यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस मान ली ये तीन किलोमीटर है, कितनी है? तीन किलोमीटर। तो आप एक घंटे में तीन किलोमीटर पानी में बह जाओगे। बात समझ में आई? दूसरी बात, यदि आपकी चाल इस तीन किलोमीटर प्रति घंटे से कम है, आपकी चाल इस तीन किलोमीटर प्रति घंटे से कम है, सपोज that दो किलोमीटर प्रति घंटे है, तो पानी आपको तीन किलोमीटर बहा के ले गया और आप उस बहते हुए पानी में केवल दो किलोमीटर यहाँ तक आए, तो रिजल्टेंट क्या रहा, आप एक किलोमीटर पानी की दिशा में बह गए। अगले एक घंटे, अगले एक घंटे में फिर एक किलोमीटर बह जाओगे, फिर अगले एक घंटे में फिर एक किलोमीटर बह जाओगे। इसका मतलब आप पानी में बहते हुए चले जाओगे। क्लियर? तो हमें अगर पानी में तैरना है तो हमारी मतलब नाव की चाल, हमारी मतलब नाव की चाल, व्यक्ति की चाल, स्टीमर की चाल हमेशा ज़्यादा रहेगी धारा की चाल से, तभी आप बहते हुए पानी में तैर पाओगे, अदरवाइज उल्टे बह जाओगे। ये कॉन्सेप्ट है मेन समझने वाला। तो ये दो पॉइंट हैं, इनको आप इस तरीके से याद रख सकते हो। आने वाला एग्जाम्पल सबसे सुइटेबल एग्जाम्पल है, वो कभी भी आपको डिस्टर्ब नहीं कर सकता। उसका रीज़न ये है क्योंकि सारे स्टूडेंट, मैं भी उस चीज़ से गुजरा हूँ, आप भी उस चीज़ से गुजरे हो। साइकिल चलाना सबको आता है और साइकिल चलाते हुए आंधी सबके सामने आती है। अब जिन्होंने साइकिल नहीं चलाई, आंधी नहीं देखी, उनका मेरे पास कोई इलाज नहीं है, ठीक है। तो यहाँ मेन कॉन्सेप्ट बना धारा की दिशा में चाल, नाव की चाल प्लस धारा की चाल। पानी बह रहा है, उस बहते हुए पानी में आप बह रहे हो तो रिजल्टेंट चाल जो है वो जुड़ जाएगी। यहाँ सेम डायरेक्शन वाला जो सापेक्ष चाल वाला फॉर्मेट है वो अप्लाई मत कर देना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। और धारा की विपरीत दिशा में चाल, नाव की चाल माइनस धारा की चाल। रीजन उसका क्योंकि नाव की चाल अगर कम हो गई तो आप बह जाओगे, और जितने भी आप क्वेश्चन करोगे उन सब क्वेश्चंस में नाव की चाल जो रहेगी वो धारा की चाल से हमेशा ज़्यादा रहेगी। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। क्लियर? चलिए, ये दो पॉइंट ही हैं इसमें समझने वाले, ठीक है। अब तैरने वाले व्यक्ति की बात की जाएगी, वो व्यक्ति हो सकता है, बोट से तैर सकता है, स्टीमर से तैर सकता है, और कोई साधन हो सकता है उसके पास में तैरने के लिए। इस चीज़ से आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि व्यक्ति की चाल है या धारा की चाल है, उस चीज़ से हमें कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे धारा की चाल की बात कर रहा है तो धारा में पानी की बात आएगी, तो पानी की चाल या धारा की चाल मतलब एक ही है उनका, ठीक है। अब मैं एक पॉइंट और निकाल के ला रहा हूं आपके सामने यहाँ से, उस चीज़ को समझिएगा। तो मैं ये डायग्राम रफ कर रहा हूं, देखिए सबसे पहले कॉन्सेप्ट जमाने के लिए आपको ये दो पॉइंट तो समझने पड़ेंगे कि धारा की दिशा में चाल, धारा की विपरीत दिशा में चाल, ठीक है। अब मैं इनको नाम दे देता हूँ, जैसे मेरा नाम विपिन है, आपका नाम फलाना है, उसका नाम डेकाना है, ठीक है। अब हम जब भी यूज करेंगे धारा की दिशा में चाल का नाम यूज करूंगा मैं एक्स, और धारा की विपरीत दिशा में चाल का नाम यूज करूंगा मैं वाई। एक्स की बात करूंगा, अगर धारा की दिशा में दूरी दे रखी है, धारा की दिशा में समय दिया हुआ है, समय दे दिया, दूरी दे दिया, तो हम चाल निकाल सकते हैं कौन सी, धारा की दिशा में कौन सी, एक्स। और धारा की विपरीत दिशा में चाल कौन सी होगी, वाई। धारा की दिशा में चाल होगी एक्स और धारा की विपरीत दिशा में चाल होगी वाई। ये पॉइंट आपको सेट करना है माइंड में, ये इसकी कोडिंग हो जाएगी, ठीक है। दूसरी बात, ये equation first, equation second, equation number one plus equation number two. Equation first और सेकंड को जब मैं जोड़ूंगा तो नाव की चाल प्लस है, नाव की चाल प्लस है, धारा की चाल प्लस है, धारा की चाल माइनस है, तो धारा की चाल से धारा की चाल कैंसिल आउट हो जाएगी, तो यहां रह जाएगी x plus y, L H S को जोड़ा मैंने, बराबर हो जाएगा नाव की चाल, नाव की चाल दो गुणा में नाव की चाल, दो गुणा में नाव की चाल, और नाव की चाल बराबर हो जाएगा एक्स प्लस वाई बटे में दो, नाव की चाल बन जाएगी एक्स प्लस वाई बटे में दो, ठीक है, एक्स प्लस वाई बटे दो। नाव की चाल से मतलब क्या है, अभी मैंने आपको जो डायग्राम बनाया था कि पानी की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटे थी, नाव की चाल चार किलोमीटर प्रति घंटे थी। अब जो पानी की चाल थी और नाव की चाल थी, पानी बहे चाहे नहीं बहे, नाव की चाल चार किलोमीटर प्रति घंटे ही रहेगी, उसको बोल दिया जाता है शांत जल में नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल। इससे कोई कंफ्यूजन नहीं होना है। शांत जल से मतलब हो गया वो उस नाव की खुद की चाल है, चाहे वो शांत जल में बहे या शांत जल में तैरे या फिर बहते हुए जल में तैरे, नाव की चाल अपनी कांस्टेंट ही रहेगी। जैसे मैं कह देता हूँ, आप साइकिल चला रहे थे आंधी में, आपकी चाल थी आठ किलोमीटर प्रति घंटे, अगर आंधी पीछे से आ रही है तो ओवरऑल तो रिजल्टेंट जो स्पीड है वो बढ़ेगी बढ़ेगी, लेकिन आपकी चाल आठ किलोमीटर प्रति घंटे ही रहेगी, इस चीज़ को ध्यान रखना। तो शांत जल में नाव की चाल से मतलब हो गया नाव की खुद की चाल है वो, और वो होती है एक्स प्लस वाई बटे दो। और एक्स क्या होता है, धारा की दिशा में चाल, और वाई होती है धारा की विपरीत दिशा में चाल। तो यहाँ से मैं समझता हूँ ये कॉन्सेप्ट भी क्लियर हुआ होगा कि शांत जल में जो नाव की चाल बन के आ रही है वो शांत जल में नाव की चाल बन के आ रही है आपकी एक्स प्लस वाई बटे में दो। दूसरी बात, एक बार मैंने इन इक्वेशंस को जोड़ा है तो एक बार मैं घटा भी सकता हूं कि equation number first minus equation number two, जब मैं घटाऊंगा तो इधर एक्स माइनस वाई बन जाएगा एल एच एस में, और इधर बनेगा ये माइनस और ये प्लस, तो नाव की चाल प्लस माइनस नाव की चाल ये कट जाएंगी और धारा की चाल धारा की चाल बराबर हो जाएगा दो गुणा में धारा की चाल, दो गुणा में धारा की चाल, और दो गुणा में धारा की चाल से यहाँ से धारा की चाल आ जाएगी अपने पास में, धारा की चाल बराबर एक्स माइनस वाई बटे में दो। ये किसकी चाल आ गई, ये आ गई अपने पास में धारा की चाल। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखने हैं। दोनों कॉन्सेप्ट जो निकल के आए हैं वो यहाँ से निकल के आए हैं। इन चार फॉर्मूले के अलावा कोई भी फॉर्मूला इसमें यूज नहीं होगा। क्लियर? तो आप समझ लीजिए इस चीज़ को, धारा की दिशा में चाल जो होगी वो नाव की चाल प्लस धारा की खुद की चाल होगी। धारा की विपरीत दिशा में जो चाल होगी वो नाव की चाल माइनस धारा की चाल होगी। एक बार दोनों को जोड़ दिया तो शांत जल में नाव की चाल निकल के आई एक्स प्लस वाई बटे दो। एक्स क्या है धारा की दिशा में चाल और वाई क्या है धारा की विपरीत दिशा में चाल। एक बार दोनों को घटा दिया तो यहाँ से बन के आई दो गुणा में धारा की चाल बराबर एक्स माइनस वाई और धारा की चाल हो जाएगी एक्स माइनस वाई बटे दो। जो मैंने बॉक्सेस में बंद किए हैं ना, इन चार के अलावा कोई और कॉन्सेप्ट इसमें यूज नहीं होने वाला है। ठीक है, तो मैं समझता हूँ ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। अब इसके कुछ क्वेश्चंस देखते हैं, वो देखिए। क्वेश्चंस भी प्रीवियस ईयर्स में आए हुए क्वेश्चंस करेंगे हम। देखिए मेनली railway के क्वेश्चंस करवा रहा हूँ मैं अभी। कोई भी क्वेश्चंस, किसी भी बुक का कोई क्वेश्चन उठा के देख सकते हो आप। जो बेसिक क्वेश्चन स्टार्ट होंगे वो यहीं से स्टार्ट होंगे। पहले तो हमें ये कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि धारा की चाल, नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल, शांत धारा की चाल क्या होगी, इस तरीके से। ठीक है, तो ये चार कॉन्सेप्ट थे हमारे। एक तो धारा की दिशा में चाल, धारा की विपरीत दिशा में चाल, शांत जल में चाल और धारा की चाल। यहाँ से ये चीज़ें निकल के आती हैं। ठीक है, चलिए अगली बात करते हैं। कुछ क्वेश्चंस लेके चलता हूँ मैं यहाँ पे। तो कुछ क्वेश्चंस में ये टॉपिक है अपना नाव धारा। नाव धारा टॉपिक में से देखिए क्वेश्चन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर एक है, एक नाव शांत जल में चाल। मैं शॉर्ट में लिख देता हूं यहाँ पे, एक नाव शांत जल में एक नाव शांत जल में 20 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से जाती है। तो शांत जल में चाल दे दी है नाव की 20 किलोमीटर प्रति घंटा है। यदि नाव धारा के विपरीत 20 किलोमीटर की दूरी, दूसरा पॉइंट दिया हुआ है, यदि नाव धारा के विपरीत 20 किलोमीटर दूरी, धारा के विपरीत कितने किलोमीटर दूरी भैया, 20 किलोमीटर दूरी 4 घंटे में तय करती है। कितने घंटे में तय करती है? 4 घंटे में तय करती है, 4 घंटे में तय करती है। तो धारा की चाल, धारा की चाल क्या होगी, धारा की चाल क्या होगी? ऑप्शन हैं इसके 30 किलोमीटर प्रति घंटा, 15 किलोमीटर प्रति घंटा, 20 किलोमीटर प्रति घंटा और 25 किलोमीटर प्रति घंटा। अभी मैंने आपको एक पॉइंट बताया था, कौन सा पॉइंट? कि हमेशा जो नाव की चाल होगी वो हमेशा धारा की चाल से ज़्यादा होगी। नाव की चाल दे दी आपको 20 किलोमीटर प्रति घंटा, और किसकी चाल पूछ रहा है वो आपसे? धारा की चाल। इसका मतलब जो धारा की चाल है वो 20 किलोमीटर से कम होगी, और यहाँ से डायरेक्टली टिक हो जाता है हमारा कौन सा, 15। ठीक है, डायरेक्टली टिक हो जाता कौन सा ऑप्शन, 15। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसको सॉल्व करने की ज़रूरत है बिल्कुल कतई नहीं थी, लेकिन यह हमें सॉल्व करना है। समझिए पूरा कॉन्सेप्ट क्या है। शांत जल में नाव की चाल होती है x प्लस वाई बटे दो, जिसकी वैल्यू दे दी 20। तो x प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा मेरे भाई, x प्लस वाई बराबर हो जाएगा 40, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। फिर दूसरी बात कह रहा है वो धारा के विपरीत 20 किलोमीटर दूरी, क्या दे दी, दूरी। समय दे दिया कितने घंटे में, 4 घंटे में। कौन सी डायरेक्शन में है, धारा के विपरीत 20 किलोमीटर की दूरी है और 4 घंटे में तय करती है, तो धारा के विपरीत दूरी दे दी, समय दे दिया, चाल निकाल सकता हूं, और धारा के विपरीत चाल होती है कौन सी, बाई, और चाल बराबर होता है हमारा दूरी बटे में समय। तो 20 बटे चार कितनी हो जाएगी, 5 किलोमीटर पर आवर, 5 किलोमीटर पर आवर। ये किसकी वैल्यू आई है, y की वैल्यू निकल के आई है, y की वैल्यू 5 है, तो यहाँ पुट कर दूंगा मैं x प्लस पाँच बराबर चालीस, तो x बराबर पैंतीस, x की वैल्यू कितनी पैंतीस, y की वैल्यू कितनी पाँच। वो पूछ रहा है धारा की विपरीत दिशा, धारा की चाल, कौन सी चाल, धारा की चाल। तो धारा की चाल आपको पता है x माइनस वाई बटे दो होती है, x की वैल्यू पैंतीस है, y की वैल्यू पाँच है, बटे में दो, और तीस बटे दो बराबर हो जाएगा पंद्रह किलोमीटर पर आवर। तो ऑप्शन कौन सा हो जाता? बी वाला। हमारा क्वेश्चन डायरेक्टली हिट हो रहा था कि नाव की चाल जो है वो धारा की चाल से हमेशा ज़्यादा होती है, तो धारा की चाल हमेशा नाव की चाल से कम रहेगी, और धारा की चाल जो है नाव की चाल से कम रहती तो 20 से कम रहती, और एक ही ऑप्शन था 20 से कम, तो ऑप्शन हो जाता हमारा 15। ये डायरेक्ट हिट थी, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन नंबर एक था। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, आपको क्वेश्चंस अच्छे लगते हैं, तरीका अच्छा लगता है समझाने का, तो आप इस, इस क्या जितनी भी वीडियोज हैं उनको शेयर करना मत भूलिया करो, शेयर करना मत भूला करो, कमेंट करना मत भूला करो। मैं आपके सजेशन का वेट करता हूं, अगर कोई भी सजेशन हुआ करे तो वो सजेशन कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाला करो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो में बात कर रहा हूँ मैं। क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है शांत जल में एक नाव को, शांत जल में एक नाव को, शांत जल में एक नाव को अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने, अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने, अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने और वहां से, और वहां से प्रारंभिक स्थान पर वापस आने में, वहां से प्रारंभिक स्थान पर वापस आने में, प्रारंभिक स्थान पर वापस आने में कुल पंद्रह घंटे लगते हैं। कुल लगते हैं, कुल अंडरलाइन कर देता हूं, कुल पंद्रह घंटे लगते हैं। इसका मतलब क्या है भाई, शांत जल में एक नाव को अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने, जल शांत है, नाव अपनी स्पीड से जाती है और अपनी ही स्पीड से वापस आती है, तो उसको कुल पंद्रह घंटे लगते हैं। समझना इस बात को कि एक तरफ तो जल बह रहा होगा तो वो एक साइड से तो बहते हुए पानी की दिशा में जाएगा, तो दूसरी साइड से पानी की विपरीत दिशा में आएगा। ये कॉन्सेप्ट रहता है मेन, ठीक है। कुल पंद्रह घंटे लगते हैं उसी यात्रा के लिए, उसी यात्रा के लिए नदी में प्रवाह होने पर, नदी में प्रवाह होने पर उसी यात्रा के लिए नदी में प्रवाह होने पर 16 घंटे की आवश्यकता होती है। 16 घंटे की आवश्यकता होती है, 16 घंटे की आवश्यकता होती है। ठीक है, नाव और नदी के बीच, नाव और नदी की गति के बीच का अंतर, नाव और नदी की गति के बीच का अंतर 15 किलोमीटर प्रति घंटा है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। नदी के प्रवाह की गति, नदी के प्रवाह की गति, पानी के प्रवाह की गति, धारा के प्रवाह की गति, धारा की चाल, मतलब एक ही है। नदी के प्रवाह की गति, नदी के प्रवाह की गति क्या होगी? और ऑप्शन हैं इसके 10 किलोमीटर प्रति घंटा, 6 किलोमीटर प्रति घंटा, 4 किलोमीटर प्रति घंटा और 5 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, ये क्वेश्चन है, देखिए किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना है जी। तो यहाँ क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि शांत जल में एक नाव को अपने गंतव्य स्थान तक पहुँचने में और वहाँ पर, वहाँ से प्रारंभिक स्थान तक आने में कुल 15 घंटे लगते हैं। मतलब शांत जल में दिया हुआ है, वहाँ पे धारा की चाल नहीं है कि शांत जल में ही आता है और शांत जल में ही वापस, मतलब शांत जल में ही जाता है और शांत जल में ही वापस आता है। तो यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट तो लगना ही नहीं है कि धारा की दिशा में चल और धारा की विपरीत दिशा में चाल। तो मैं यहाँ मान लेता हूँ कि शांत जल में नाव की चाल, नाव की चाल, नाव की चाल एक्स किलोमीटर प्रति घंटे, एक्स मत मानो, एक्स और वाई तो हम पहले ही मान चुके हैं, तो पी मान लो इसको, पी किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, और धारा की चाल मान लो यहाँ पे, धारा की चाल क्यू किलोमीटर पर आवर है। ठीक है, पहली बात, शांत जल में एक नाव को अपने गंतव्य स्थान तक पहुँचने और वहाँ से प्रारंभिक स्थान तक वापस आने में कुल 15 घंटे लगते हैं। इसका मतलब क्या है कि एक व्यक्ति अगर डी किलोमीटर गया होगा तो डी किलोमीटर वापस आया होगा, और कुल समय दिया हुआ 15 घंटे, तो मैं यहाँ से कह सकता हूँ कि भैया कुल समय 15 घंटे बराबर कुल दूरी डी किलोमीटर गया और डी किलोमीटर आया तो टू डी हो जाएगी, बटे में समय बराबर दूरी बटे चाल, और चाल कौन सी है, पी। चाल क्या मानी हमने, पी मानी है, तो पी किलोमीटर पर आवर, इसको नाम दे दिया मैंने इक्वेशन नंबर फर्स्ट। दूसरी बात, उसी यात्रा के लिए नदी में प्रवाह होने पर 16 घंटे की आवश्यकता होती है। अब पानी बह रहा है, ठीक है, अब लगेगी कि धारा की दिशा में चाल और धारा की विपरीत दिशा में चाल। अब एक बात बताइएगा कि डी किलोमीटर जाएगा और डी किलोमीटर आएगा तो एक बार तो वो धारा की दिशा में जाएगा और धारा की दिशा में जो चाल होती है एक्स, ठीक है, वो होती है नाव की चाल प्लस धारा की चाल, तो यहाँ कहूँगा मैं पी प्लस क्यू। और डी किलोमीटर जब वापस आएगा तो धारा की चाल, सॉरी नाव की चाल माइनस धारा की चाल, ये हो गया टी वन धारा की दिशा में समय, ये हो गया टी टू धारा की विपरीत दिशा में समय, समय बराबर दूरी बटे चाल। इस प्रकार उसको कितना समय लगता है, 16 घंटे लगते हैं। तो यहाँ से डी की वैल्यू पुट कर सकता हूँ मैं, तो यहाँ से इक्वेशन नंबर वन, इसको नाम ना देकर मैं इसको आगे थोड़ा सा सॉल्व कर देता हूँ कि भाई यहाँ भी डी कॉमन है, यहाँ भी डी कॉमन है, तो यहाँ से मैं डी की वैल्यू निकाल देता हूँ और डी की वैल्यू हो जाएगी पंद्रह पी बटे में दो। तो पंद्रह पी बटे में दो डी की वैल्यू यहाँ पे पुट कर सकता हूँ। तो ये पी माइनस क्यू और पी प्लस क्यू, ठीक है, डी को कॉमन ले लिया मैंने और डी की वैल्यू है पंद्रह पी बटे दो, तो ये हो जाएगा P minus Q plus P plus Q बटे में P square minus Q square बराबर सोलह, ठीक है। चलिए, तो ये क्यू से क्यू कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ से मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा रफ कर देता हूँ इसको, ठीक है। ये बना कितना, P और P two P, two P into में पंद्रह पी, तो टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये रह जाएगा केवल पंद्रह पी स्क्वायर, ठीक है। भाई P plus P two P होगा, उस टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, केवल पी बचा, पी इंटू में पी, पी स्क्वायर इंटू में पंद्रह, पंद्रह पी स्क्वायर, और ये P square minus Q square का मल्टीप्लाई सोलह में हो जाएगा, तो ये बनेगा सोलह पी स्क्वायर माइनस सोलह क्यू स्क्वायर, सोलह पी स्क्वायर माइनस सोलह क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से ये पंद्रह पी इधर जाके माइनस होंगे तो पी स्क्वायर बचेगा और सोलह क्यू स्क्वायर इधर आके माइनस होंगे, माइनस का प्लस का हो जाएगा सोलह क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से पी स्क्वायर अपॉन में क्यू स्क्वायर इक्वल्स टू हो जाएगा सोलह बटे एक, तो यहाँ से पी बटे क्यू स्क्वायर रूट लूँगा तो चार बटे एक, अनुपात बन के आ गया ये, ठीक है। अब एक चीज़ और दी हुई है क्वेश्चन में कि नाव और नदी की गति के बीच का अंतर पंद्रह किलोमीटर बराबर है। नाव की चाल P, नदी की चाल Q, इनका जो डिफरेंस है P minus Q बराबर पंद्रह है।
P की वैल्यू चार, क्यू की वैल्यू एक, तो ती चार और एक का डिफरेंस तीन यूनिट, क्योंकि अनुपात है ये, तीन यूनिट की वैल्यू पंद्रह है तो एक यूनिट की वैल्यू पाँच होगी। इसका मतलब P की वैल्यू चार है तो P की वैल्यू हो जाएगी चार पंजे बीस, और Q की वैल्यू एक है तो एक की वैल्यू हो जाएगी पाँच। किसकी वैल्यू पूछ रहा है वो? नदी के प्रवाह की गति, और नदी के प्रवाह की गति Q है और Q की वैल्यू एक यूनिट, आंसर हो जाएगा पाँच किलोमीटर पर आवर, ऑप्शन डी वाला। ठीक है, ये क्वेश्चन जिन स्टूडेंट्स ने नावधारा टॉपिक पहले पढ़ा हुआ है वो इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, और जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो इस क्वेश्चन को अभी स्किप करना और बेसिक क्वेश्चंस पहले सॉल्व करना, उसके बाद इस क्वेश्चन को करना, क्योंकि क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा अप था, मैंने बोर्ड पे लिख दिया था तो सॉल्व करवाना भी जरूरी था। ठीक है, ये क्वेश्चन था, तो दो क्वेश्चन मैंने आपको इसमें करवाए हैं आज नावधारा के। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और प्रैक्टिस के साथ में मिलेंगे। मैंने आपको समय चाल की थ्योरी करवाई है, इसके बाद में ट्रेन की थ्योरी करवाई थी, और अब करवाई है मैंने नावधारा की थ्योरी। तो जो स्टूडेंट समय चाल दूरी जो टॉपिक है, जिसमें तीन टॉपिक जुड़ते हैं हमारे, समय चाल दूरी, ट्रेन और नावधारा, इनको कंप्लीटली समझना चाहता है, अच्छे तरीके से कवरिंग करना चाहता है उनके ऊपर, तो वो इन तीन वीडियो को पहले देख लें और उसके पश्चात जो प्रैक्टिस वाली वीडियोज अब आपके लिए कल से आएंगी उन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, क्योंकि बिना थ्योरी के क्वेश्चंस सॉल्व करना आपके लिए टफ हो जाएगा। ठीक है, और जिन्होंने पहले पढ़ा हुआ है वो अपना अंतर देख सकते हैं कि किस तरीके से नावधारा का कॉन्सेप्ट चुटकियों में होता है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, good night, take care, जय श्री कृष्णा, thank you.